ओम शांति। आपका प्रश्न है, बालों को काला करना या रंग लगाना देह अभिमान है या देही अभिमान? बाबा आकर हमें समझाते, बच्चे तुम आत्मा हो, ये तुम्हारा तमो प्रधान देह है। इस तमो प्रधान पतित देह को मुझे दे दो, मेरी श्रीमत पर अब आपने मेरे शरीर को खिलाना है, मेरे शरीर की देखभाल करनी है, तो ये शरीर आपको श्रेष्ठ भाग्य लिखने में सहयोग देगा। इस शरीर को केवल दो रोटी चाहिए, इसको ज्यादा कुछ नहीं चाहिए। इस बात को बहुत अच्छी तरह समझना है। शरीर को सिर्फ दो रोटी चाहिए। ये देह तुम्हारा नहीं है, ये देह आपने मुझे दे दिया और जो चीज आपने मुझे दान कर दी उसको मेरा नहीं कहना। दान दी हुई चीज वापस नहीं ली जाती। अब ये देह आपने मुझे दे दिया, अब ये देह मेरा है, मेरी श्रीमत पर इसको देखभाल करो। ये युक्ति है इस देह के आकर्षण से अपने आप को न्यारा करने की। अब इस देह को रंग लगाने के लिए बाबा ने बहुत स्ट्रिक्ट मना किया, क्योंकि ये देह आपको तमो प्रधान बनाती है, देह का आकर्षण आपको तमो प्रधान बनाता है। इस देह के प्रति किसी को आकर्षित करना ये पाप का भागीदार बनाता है।
बालों को काला करना, रंग लगाना या शरीर के चेहरे पर रंग लगाना, ये दूसरे व्यक्ति की दृष्टि को दूषित करना है। इसलिए बालों को काला करना या चेहरे पर किसी भी प्रकार का रंग लगाना या ड्रेस ऐसी पहनना जो दूसरे मेरी तरफ देखें, ये देह अभिमान। स्वच्छ ड्रेस हो, साफ स्नान किया हुआ हो, जैसे हो जो हो, परंतु आर्टिफिशियल ब्यूटी स्वर्ग का अधिकारी नहीं बनाए, क्योंकि वहां तो नेचुरल ब्यूटी होगी और नेचुरल ब्यूटी का आधार है आपका करेक्टर, आपका चरित्र। और चरित्र आत्मा की पूंजी है, ना कि देह की। आत्मा को चरित्रवान बनाना है। आत्मा की सुंदरता से आपका जीवन सुंदर बनेगा, देह की सुंदरता से के। और अच्छी तरह से समझना हो तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें और यदि कोई प्रश्न हो तो nine two one three one zero six nine eight six पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।